हाल ही में टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में तीन हज़ार रन पूरे करने वाली दूसरी भारतीय महिला क्रिकेटर कौन बन गई? तो आंसर होगा स्मृति मंधाना। तो भारतीय महिला क्रिकेटर है स्मृति मंधाना, इन्होंने अपने अभी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल करियर में तीन हज़ार रन पूरे कर लिए। उन्होंने दो हज़ार चार सौ इकसठ गेंदों में तीन हज़ार रन बना करके न्यूजीलैंड की बल्लेबाज सोफी डिवाइन का रिकॉर्ड भी तोड़ दिया। अच्छा, मैंने क्या कहा? Smriti Mandhana T twenty international में तीन हज़ार रन बनाने वाली दूसरी भारतीय महिला क्रिकेटर है। अब आप पूछोगे पहली कौन है? तो पहली है हरमनप्रीत कौर। वहीं पुरुषों में अगर बात करें तो दो ही भारतीय ऐसा कर पाए, मतलब टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में तीन हज़ार रन पूरे कर पाए। एक विराट कोहली है तो दूसरे है रोहित शर्मा। वैसे महिला क्रिकेट टीम के कोच हैं अमोल मजुमदार। अगले प्रश्न में पूछ रहे हैं अभी जनवरी में ही जल्लीकट्टू कार्यक्रम का आयोजन ये कहाँ पे किया गया? तो आंसर होगा तमिलनाडु में। तो तमिलनाडु के मदुरै में ये जल्लीकट्टू कार्यक्रम का आयोजन होता है। क्या होता है इसमें? तो इसमें एक सांड होता है, एक बुल होता है, उसको कंट्रोल करना होता है। कुबड़ को पकड़ेंगे आप और उसके सींगों में कपड़ा होता है, उसको निकाल दोगे तो आप जीत जाओगे। और मुख्य रूप से पोंगल त्योहार के मौके पर इसका आयोजन किया जाता है वहाँ पे। और इसी तरह की एक भैंस दौड़ होती है, वो कर्नाटक में होती है, जिसे कंबाला दौड़ कहा जाता है, वो भी ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं अभी। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी देश की पहली स्वस्थ और स्वच्छ फूड स्ट्रीट का नाम क्या है जिसका उद्घाटन किया गया? तो आंसर होगा प्रसादम है। याद रखना ये देश की पहली स्वस्थ और स्वच्छ यानी कि हेल्दी और हाइजेनिक फूड स्ट्रीट है जिसका भी उद्घाटन किया। कहाँ पे किया गया? मध्य प्रदेश के उज्जैन में। उद्घाटन किसने किया? तो मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव ने, उज्जैन के महाकाल लोक में। मतलब एक तरह से फूड स्ट्रीट है, यहाँ पे खाने पीने की ही दुकानें होंगी, टोटल सत्रह दुकानें होंगी जिसमें पारंपरिक व्यंजन वगैरह बनेंगे, मोटे अनाज से व्यंजन बनेंगे, आरओ के पानी से बनेंगे और हाइजेनिक फूड होगा। तेल के पकोड़े इस तरह की चीज़ें, फास्ट फूड वगैरह नहीं होंगी। तो नाम याद रखना प्रसादम है और ये देश का पहला है तो इंपॉर्टेंट हो गया। अगला प्रश्न देखो। अगला प्रश्न में पूछ रहे हैं 2024 के चुनाव में बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना को किस कार्यकाल के लिए चुना गया? पांचवा इनका कार्यकाल है ये। और इनकी पार्टी का नाम है आवामी लीग। अभी यहाँ पे राष्ट्रीय चुनाव हुए, उसमें ये फिर से विजेता रही हैं और पांचवी बार ये सरकार बना रही हैं। तो आप ऐसे भी बोल सकते हो कि 2009 से लेके तो ये लगातार ये यहाँ की प्रधानमंत्री बनी हुई है, लगातार चौथी बार ये सरकार बनाएंगी और एक बार पहले भी ये बना चुकी है 1991 से लेकर 1996 तक। बांग्लादेश की कैपिटल होती है ढाका, करेंसी होती है टका। अगला प्रश्न क्या है कि स्पेस एक्स ने किस देश के पहले निजी वित्त पोषित जियो सैटेलाइट ओवीजोन थ्री को लॉन्च किया? तो ये स्वीडन का है। ओवीजोन थ्री याद रखना ये एक जियो स्टेशनरी सैटेलाइट है। किस देश का है? स्वीडन का है। किसने बनाया? मैक्सर नाम की कंपनी ने बनाया। किस रॉकेट से लॉन्च किया? स्पेस एक्स के फॉल्कन नाइन रॉकेट से इसको लॉन्च किया। स्वीडन की कैपिटल होती है स्टॉकहोम, करेंसी है स्वीडिश क्रोना। अभी आपको याद होगा कि भारत ने फॉल्कन नाइन से अपना एक सैटेलाइट लॉन्च करवाया था, जी सैट ट्वेंटी उसका नाम है। अगला प्रश्न देखो फिर।
अगला प्रश्न है, इसरो ने किस रॉकेट पर polymer electrolyte membrane fuel cell का परीक्षण किया? तो आंसर होगा P S L V C अट्ठावन। आपको याद होगा अभी 1 जनवरी 2024 को इसरो ने एक्सपोसेट उपग्रह यानी कि एक्स रे पोलरीमीटर सैटेलाइट को लॉन्च किया। किस रॉकेट से लॉन्च किया? P S L V C अट्ठावन से। तो उसी के साथ पोएम थ्री का भी सफल परीक्षण किया गया। पोएम थ्री मतलब ये एक P S L V orbital experimental module है, मतलब ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसपे इसरो अपने साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करता है। तो अभी इतना सा याद रखो, वैसे मैंने आपको डिटेल में एक्सप्लेन किया है इसको Daily Current Affairs वाली क्लास में, तो अभी हम रिवीजन कर रहे हैं तो हम डिटेल में नहीं जाएंगे, फिर भी मैंने आपको बहुत कुछ समझाया है यहाँ पे। तो याद रखना इसरो ने किस रॉकेट पर polymer electrolyte membrane fuel cell का परीक्षण किया, तो आंसर होगा P S L V C अट्ठावन, जिससे हमने एक्सपोसेट लॉन्च किया था अभी 1 जनवरी 2024 को ही। ये भी नया प्रश्न याद रखना। और इसरो, इसरो के अध्यक्ष कौन है? एस सोमनाथ है, बंगलुरु में मुख्यालय होता है। फिर आपसे पूछ रहे हैं पर्पल उत्सव 2023 का आयोजन कहाँ पे किया गया? तो आंसर होगा गोवा में। अभी ये जनवरी में ही हुआ था आयोजन, गोवा में हुआ था। गोवा की कैपिटल पणजी है जो कि मंडोवी नदी के किनारे है, और मुख्यमंत्री कौन है? प्रमोद सावंत हैं और गवर्नर हैं पी एस श्रीधरन पिल्लई। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी इक्यासीवें गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स 2024 में किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ पिक्चर ड्रामा का पुरस्कार दिया गया? तो आंसर होगा ओपेनहाइमर। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं, ध्यान से सुनना किसकी बात कर रहे हैं, गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2024 की। कौन सा संस्करण है इस बार 2024 में? ये इक्यासीवा, एट्टी वन नंबर का, और इसका आयोजन अमेरिका के कैलिफोर्निया के बेवर्ली हिल्स में किया गया था। बेस्ट फिल्म याद रखना ड्रामा कैटेगरी में ओपेनहाइमर रही। बेस्ट एक्टर किलियन मर्फी हैं ओपेनहाइमर के लिए। बेस्ट एक्ट्रेस हैं Lily Gladstone Killers of the Flower Moon movie के लिए, और बेस्ट डायरेक्टर हैं क्रिस्टोफर नॉलन ओपेनहाइमर मूवी के लिए। वहीं टीवी कैटेगरी में बेस्ट ड्रामा अवार्ड मिला है सक्सेशन सीरीज को, ये भी ध्यान में रख लो। तो गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स या अमेरिकी और अंतर्राष्ट्रीय फिल्म और टीवी सीरीज दोनों में उत्कृष्टता के लिए दिया जाने वाला एक अवार्ड है। क्या किसी भारतीय को भी ये गोल्डन ग्लोब अवार्ड मिल चुका है? तो एक तो ए आर रहमान को मिल चुका है, स्लम डॉग मिलेनियर नाम से मूवी आई थी तो उसके लिए उनको मिला था, उसमें उन्होंने गाना गाया था जो वो पहले भारतीय बने थे जिन्हें गोल्डन ग्लोब अवार्ड मिला था। और पिछले साल ही हम लोगों ने पढ़ा था कि 2023 में 80वें गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स में जो नाट्टू नाट्टू गाना आया था आर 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 मूवी का, उसे गोल्डन ग्लोब अवार्ड मिला था और वही अवार्ड जीतने वाला पहला एशियन सॉन्ग बना था। फिर आपसे पूछ रहे हैं संस्कृति के आयाम नाम की बुक को किसने लिखा? तो आंसर होगा मनोरम मिश्रा ने। और इस बुक को किसने लॉन्च किया था? तो सड़क परिवहन व राजमार्ग मंत्रालय में जो राज्य मंत्री हैं वी के सिंह, उन्होंने इसको लॉन्च किया था। बुक का नाम है संस्कृति के आयाम, मनोरम मिश्रा ने लिखा।
फिर आपसे पूछ रहे हैं किस राज्य के कोरापुट काला जीरा चावल को जीआई टैग मिला? तो आंसर होगा उड़ीसा। एक्चुअली में उड़ीसा के भी सात प्रोडक्ट्स को एक साथ जीआई टैग मिला था, सारे मैं आपको बताता हूँ। एक तो ये कोरापुट काला जीरा चावल हो गया, लॉन्जिया सोरा पेंटिंग्स हो गई, डोंगरिया कोंद शॉल हो गई, खजूरी गुड़ा हो गया जो कि एक तरह की मिठाई है, डेकनाल भाजी ये भी मिठाई है, सिमलीपाल काई चटनी हमने पढ़ा है, और नयागढ़ कांटेई मुंडी बैंगन को जीआई टैग मिला है। अच्छा, किसी भी उत्पाद को अगर जीआई टैग दे रहे हो तो कितने सालों के लिए वैलिड रहता है? दस सालों के लिए, याद रखना। जब पेटेंट दिया जाता है तो वो बीस सालों के लिए रहता है। पहली बार जीआई टैग ये 2004 में मिला था, दार्जिलिंग टी को मिला था जो कि पश्चिम बंगाल की है। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी किसे विश्व व्यापार संगठन में भारत का राजदूत बनाया गया था? सेंथिल पांडियन को बनाया गया था। तो ये नाम आपको याद रखना होगा क्योंकि अभी वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन विश्व व्यापार संगठन में भारत का राजदूत इनको नियुक्त किया गया था। और किन की जगह? ब्रजेंद्र नवनीत की जगह। बाकी विकासशील एशियन डेवलपमेंट बैंक में भारत के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बने और शशि सिंह अखिल भारतीय रबर उद्योग संघ के अध्यक्ष बने। तो ऋत्विक रंजनम पांडे आपको पता है सोलहवें वित्त आयोग के सचिव बने थे, जबकि अध्यक्ष अरविंद पनगड़िया जी बने। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं कि अभी हाल ही में किस राज्य सरकार ने एस टी एस सी छात्रों के लिए योग्य श्री योजना शुरू की? तो आंसर होगा पश्चिम बंगाल। तो पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी, उन्होंने ही ये योग्य श्री नाम से एक योजना शुरू की है। क्या है ये योजना? सिंपल सा याद रखो, एस टी एस सी छात्रों के लिए मुफ्त में कोचिंग कराई जाएगी इस योजना के तहत। कंपटीशन की जो तैयारी करते हैं बच्चे, जैसे आप कर रहे हो वैसे ही। और ऐसा भी थोड़ा सा ध्यान रख लो, जिस भी योजना के पीछे श्री लग जाए ना तो उसका आंसर आपका पश्चिम बंगाल होगा। जैसे कि योग्य श्री योजना हो गया, युवा श्री योजना हो गया, कन्या श्री योजना हो गया, सबुज श्री योजना हो गया, ये सब पश्चिम बंगाल की योजनाएं हैं। तो ये भी आप ध्यान में रख सकते हो, कभी एक सी कोई नवीन योजना आ गई पीछे श्री लगा होगा, आपको आंसर नहीं पता तो 99% उसका आंसर आपका पश्चिम बंगाल होगा। जैसे और भी होता है ना, जैसे उड़ीसा की कुछ योजनाएं हैं जो वो मो से ही स्टार्ट होती है, मो परिवार योजना, मो बस योजना, तो ये भी ध्यान रख सकते हैं आप। और ऐसी चीजें कब निकल के आती है, जब चीजें आप पढ़ते रहोगे ना, चीजों को लिंक कर करके पढ़ोगे तो, तो अपने आप ट्यूनिंग बैठती जाएगी, आपको समझ में आता जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अभी 2024 का पहला चक्रवात आया अल्वारो, इसने कहाँ पे तबाही मचाई? मेडागास्कर में। अभी 1 जनवरी 2024 को ये मेडागास्कर से टकराया, भारी तबाही इसने यहाँ पे मचाई। तो क्या नाम है? अल्वारो नाम है तूफान का, कहाँ पे आया? मेडागास्कर में। और मेडागास्कर की कैपिटल एंटानानेरियो होती है, करेंसी है एरियारी, प्रेसिडेंट है एंड्री राजोएलिना। मेडागास्कर ये दुनिया का चौथा सबसे बड़ा द्वीप है और दूसरा सबसे बड़ा द्वीपीय देश है।
अगला प्रश्न देखो, अभी हाल ही में अंतर्देशीय जलमार्ग विकास परिषद की पहली बैठक कहाँ पे हुई? तो आंसर होगा कोलकाता में। तो अंतर्देशीय जलमार्ग विकास परिषद inland waterways development council की पहली बैठक अभी हुई कहाँ पे? कोलकाता में हुई। तो इतना आप ध्यान रखना। और कोलकाता मेट्रो आपको याद है, भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो है, हुगली नदी के नीचे चली। और ये जरूर याद रखना कि ग्लोबल मैरीटाइम इंडिया समिट जो भी 2023 में हुई थी, कहाँ पे हुई थी? मुंबई में हुई थी। फिर आपसे पूछ रहे हैं प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 9 जनवरी को। हर साल 9 जनवरी को मनाते हैं प्रवासी भारतीय दिवस के रूप में, जिसे आप एनआरआई डे भी बोलते हो। फिर पूछ रहे हैं एकल संगीत कार्यक्रम के दौरान 140 भाषाओं में गायन करने का विश्व रिकॉर्ड बनाया था किसने? सुचेता सतीश ने। मतलब इन्होंने एक ही बार में 140 भाषाओं में गाना गाया था। और इनका जो ये परफॉर्मेंस है, जो कार्यक्रम का आयोजन हुआ था, कहाँ पे हुआ था? यूनाइटेड अरब अमीरात के दुबई में। दुबई में अभी जो कोप 28 का आयोजन हुआ था, उसी में एक प्रोग्राम हुआ था, ये कॉन्सर्ट हुआ था, वहां पे इन्होंने ये रिकॉर्ड बनाया था। वैसे ये भारत की हैं तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, भारत के केरल राज्य से बिलोंग करती है ये। एक प्रश्न ये है कि भारत सरकार के द्वारा भारत पार्क ये किस देश में खोला जाएगा? तो यूनाइटेड अरब अमीरात में ही। एक तरह से यूं समझो ये वहां पे भारतीय टेक्सटाइल के उत्पादों का शोरूम होगा या वेयर हाउस होंगे, जहाँ पे जो भारतीय उत्पाद होंगे, मतलब जिनका प्रोडक्शन भारत में हुआ है, वो वहाँ पे प्रदर्शित किए जाएंगे, बेचे जाएंगे, वहाँ पे आपको सारी भारतीय चीजें मिलेंगी, इसलिए इसको भारत पार्क नाम दिया गया। अगला प्रश्न क्या है? फ्रांस के सबसे युवा व पहले समलैंगिक प्रधानमंत्री कौन बने? गैब्रियल अटल बने हैं। ये नाम जरूर याद रखना, इंपॉर्टेंट है। वैसे यहाँ के प्रेसिडेंट तो इमैनुअल मैक्रोन है, जो अभी रिपब्लिक डे पे हमारे चीफ गेस्ट थे। अच्छा, ये एडगर्स रिंकेविक्स भी ध्यान में रखो, यूरोपीय संघ के पहले खुले तौर पर समलैंगिक राष्ट्रपति बने थे ये। वैसे लातविया देश के भी अभी ये प्रेसिडेंट बने थे नए। सुक्सेस मसरा चाड के प्रधानमंत्री बने और Felix Tshisekedi Democratic Republic of Congo के प्रेसिडेंट बने। अगला प्रश्न पूछ रहे हैं, अभी किस राज्य की कच्ची करेक खरेक को जीआई टैग मिला? तो ये गुजरात की है। है क्या ये? एक तरह का खजूर है, यूं समझो, है ना, जिसको जीआई टैग मिला। कहाँ का है? कच्ची खरेक गुजरात का है। अच्छा, इसके अलावा एक और प्रोडक्ट है रामबन अनारदाना, ये जम्मू कश्मीर का है, एक तरह का फल है, इसको भी अभी जीआई टैग मिला। तो आज का रिवीजन सेशन यहीं तक रखते हैं। वीडियो को आपने अभी तक लाइक नहीं करा तो प्लीज लाइक जरूर करना, दोस्तों के साथ में स्टडी ग्रुप में एक बार शेयर जरूर कर देना। ये हम जनवरी 2024 का रिवीजन कर रहे हैं, फिर से बता रहा हूँ। Thank you.